आम तौर पर उत्तर प्रिद्रिश के सीम योगी आदितिनाद को कम ही हस्ते हुए देखा गया है। अक्सर वे गंभीर मुद्रा में ही नजर आते हैं। हाँ, कभी-कभी उनके चहरे पर हल्की हसी उभटती है। लेकिन 28 अक्टूबर को सीम योगी की एक ऐसी तस्वीर सामने आई, उसे जिसने भी देखा उसके चहरे पर हसी तैर गई। आखिये ऐसी कौन सी तस्वीर है, जिसने सब को मुस्कुराहट दे दी। चलिए हम आपको इसी के बारे में बताते हैं। दरसल हर्याणा के सूरसकुंड में देशभर के सभी ग्रिमंत्रियों का संबेलन हुआ। केंद्रे ग्रिमंत्री अमित्शा इसकी अध्यक्ष्टा कर रहे थे और पीम नरेंद्र मोदी का भी इसमें संबोधन हुआ। चुकि जादाता राज्यों में ग्रेविभाग मुख्यमंत्रियों ने अपने पास रखे हैं। इसी सिलसले में यूपी के ग्रिमंत्री सीम योगी आदित देनाथ भी ग्रिमंत्रियों के सम्मेलन में हिस्सा लेने सूरसकुंड पहुचे थे। इसी तरह असम के सीयम, हिमन्त विश्वा सर्मा और पंजाब के मुख्यमंतरी भगवत मान पे इस सम्मेलन का हिस्सा बने। इसी कारिक्रम से एक अनोखी तस्वीर निकल कर सामने आई। तस्वीर में सीयम लोगी आदित देनाथ, असम के मुख्यमंतरी हिमत विश्व सर्मा और पंजाब के मुख्यमंतरी भगवतमान एक साथ बैठे वे दिखाई दे रहे हैं। तीनों ही नेताओं के चहरे पर आपको खिलखिलाहट भी साथ दिखाई देगी। वे खुल कर हस्ते नजर आ रहे थे। अब इस तस्वीर की सोशल मीडिया पर चम कर चाचा हो रही है। लोग इन तेनूं नेताओं के चहरे पर आई हसी को देखकर अलग-अलग अंदाज अलगा रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि पंजाब के मुख्यमंत्री भगबत मान पेश्य से कॉमेडियन रहे हैं और हो सकता है। कि उन्होंने सीम योगी और इमन तविश्वा सर्मा के सामने अपने कॉमेडिय की कोई मिसाल पेश्य कर दी होगी जिस पज़े से ये नेता अपनी हसी नहीं रोप पाए। हाला कि कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि मान ने सीम योगी से ये पूछ लिया होगा कि क्या वे बुल्डोजर चलवाने वाले हैं और इसलिए तीनों नेता हस पड़े होंगे। बहराल असल बात क्या थी ये तो तीनों सीम ही बता सकते हैं।